हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Raje study में। आज हम लोग ऑब्जेक्टिव सीरीज के आगे चलते हैं, जो कि इतिहास का फोर्थ चैप्टर है, भारत में राष्ट्रवाद। यह आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा इतिहास में पूछे जाते हैं। यह टॉपिक से कम से कम ऑब्जेक्टिव तो चार से पाँच आपसे पूछे जाएंगे और ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि एग्ज़ाम का दो महीना से भी कम समय बचा हुआ है और ऑब्जेक्टिव आपके लिए मार्किंग हो सकता है, आपका वेटेज बढ़ा सकता है। यदि आप फर्स्ट डिवीज़न में भी अच्छा मार्क लाना चाहते हैं तो ऑब्जेक्टिव आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि आप 50 बना के आइएगा तो 50 में 50 आपको मिलेगा, क्योंकि उसमें मार्क कट नहीं होता। और हम आपको ऐसे पढ़ाएंगे कि 50 में 50 आपको मिलने वाला है, सिर्फ आप अंत तक मेरे साथ जुड़े रहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। साथ ही उसमें हम शॉर्ट थ्योरी भी देखते हैं जो कि ऑब्जेक्टिव के लिए ज़रूरी हो जाता है और साथ ही इसके दो नंबर भी कवर हो जाता है, तो हम इसे भी पहले देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव की तरफ बढ़ेंगे। तो देखते हैं मेरा पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है। छः पॉइंट में लिखे हैं जो कि बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव इसमें कवर हो जाते हैं। एक, एक पॉइंट से कम से कम दो या तीन ऑब्जेक्टिव कवर होते हैं, वो हम आपको पहले से भी दिखाते आ रहे हैं और इसमें भी हम आपको बताएंगे। मेरा पहला पॉइंट है कि अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में महारानी विक्टोरिया के उद-, उद्घोषणा से देश के सभी राज्य ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हो गए थे। हमारे देश में सोलह सौ ईस्वी में जब ईस्ट इंडिया कंपनी की आई थी, धीरे धीरे वो अपना शासन करने लगा, लेकिन अठारह सौ अंठावन ईस्वी में जाके मेरे देश के जितने भी राज्य, जितने भी प्रांत में बटे, सब क्या हो गए, अंग्रेज शासन के अधीन हो गए। उस समय के यानी कि ब्रिटेन के रानी कौन थी? महारानी विक्टोरिया थी। तो उसके अधीन सारे राज्य हमारे देश के उसी के अधीन में आ गए थे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम कि अठारह सौ पचासी ईस्वी में अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन हुआ था। ये बहुत बार ये ऑब्जेक्टिव पूछा गया है कि अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन कब हुआ था, तो कब हुआ था? अठारह सौ पचासी ईस्वी में। उसके बाद हम रॉलट एक्ट के बारे में जानते हैं कि रॉलट एक्ट क्या है। इससे तो लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है और मेरा पहला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव का इस अध्याय का यही था, रॉलट एक्ट से आप क्या समझते हैं, तो डिटेल्स में आप वहाँ पे देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में अवेलेबल है। इसमें है कि थर्ड पॉइंट है कि रॉलट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित हुआ। इस क्रम में तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ। उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में रॉलट एक्ट पारित हुआ था, उसी के विरोध में और भी बहुत सारा तीन चार टर्म को लेकर क्या कर रहा था, विरोध जाहिर कर रहा था। जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग जो बना हुआ है अमृतसर में, वहाँ पे सारे लोग इकट्ठा होके वहाँ पे विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। तो मेनली, मेनली कौन थे, जलियांवाला, ये रॉलट एक्ट का ही विरोध हो रहा था। उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था, यानी कि तेरह अप्रैल से पहले, और तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को क्या हुआ, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, और इसके बारे में हम बता भी चुके हैं। तो इस पॉइंट से हमको दो ऑब्जेक्टिव कवर हो रहा है कि अगर ये पूछा जाए कि रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। या ये पूछा जाए कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, यदि डेट दिया है तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस मारेंगे, सिर्फ ईस्वी दिया है तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी, दोनों एक ही साथ एक ही ईस्वी में क्या हुआ था, घटित हुआ था। और मेनली जलियांवाला बाग इसी के विरोध में चला था, रॉलेट एक्ट के ही विरोध में। इसके बाद हम आगे देखते हैं, पॉइंट मेरा क्या है। राष्ट्रीय कांग्रेस ने कलकत्ता अधिवेशन में सितंबर 1920 ईस्वी को गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन पारित किए थे। तो इससे कैसे क्वेश्चन फ्रेम किए जाएंगे, इससे भी दो क्वेश्चन बन रहे हैं। एक तो ये पूछा जाएगा कि असहयोग आंदोलन कब पारित हुआ था, दूसरा ये पूछा जाएगा कि इसका अधिवेशन कहाँ चला था। ये पूछा भी गया है अभी तक, कितना बार पूछा भी गया है। तो कब पारित हुआ था? 1920 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन पारित हुआ था। कभी-कभी ये भी पूछ लिए जाता है कि किसके अध्यक्षता में पारित हुआ गया था या किसके नेतृत्व में हुआ था, तो किसके नेतृत्व में हुए थे? गांधी जी के नेतृत्व में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि गांधी जी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत डांडी यात्रा से की थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी किससे हुई थी? डांडी में यात्रा से ही की गई थी, जो कि कब किया गया था? 1930 ईस्वी में डांडी यात्रा शुरू की गई थी। ये क्वेश्चन बहुत ही हॉट क्वेश्चन है और इससे लॉन्ग क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है और उसको हम बहुत ही डिटेल में, बहुत ही कंसेप्चुअल तरीके से हम आपको बताए हैं। आगे चलते अब तीन पॉइंट ही बच चुका है, इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव की तरफ बढ़ेंगे। मेरा नेक्स्ट पॉइंट है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन से वानर सेना एवं मंजूरी सेना का गठन हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के तहत ही दो सेना का संगठन हुआ था। कौन कौन था? एक वानर सेना और दूसरा कौन था? मंजूरी सेना। इससे पहले हम यूरोप में राष्ट्रवाद में देखे थे कि ट्रॉट्स्की ने दो सेना का गठन किया था। क्या? एक चेका नामक गुप्त पुलिस की और दूसरा क्या था? दूसरा था लाल लाल पुलिस का, लाल लाल नामक एक संगठन किया था। दो यानी कि पुलिस की संगठन किया था किसने? ट्रॉट्स्की ने। उसी तरह सविनय अवज्ञा आंदोलन से भी क्या होता, दो संगठन हुआ था, एक क्या था वानर सेना का और क्या था एक मंजूरी सेना का। उसके बाद मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिससे मतलब गांधी जी ने पहला अपना यानी कि कोई भी मार्च निकाला था या कोई प्रोटेस्ट जाहिर किया था, वो क्या था कि रुको एक चंपारण आंदोलन 1917 ईस्वी में बिहार के मोतिहारी से नील की खेती के विरोध में हुआ था। इससे तीन चार क्वेश्चन फ्रेम हो रहा है कि चंपारण आंदोलन कब शुरू हुआ था, मतलब कब इस आंदोलन का शुरुआत हुई थी, कहाँ से हुई थी और किस चीज़ के विरोध में हुआ था। किससे हुआ था? 1917 ईस्वी में चंपारण आंदोलन बिहार से शुरू हुआ था, गांधी जी के नेतृत्व में ही हुआ था और गांधी जी का यह पहला स्वतंत्रता आंदोलन था। इसके बाद यह किसके विरोध में किया गया था? नील की खेती के विरोध में, क्योंकि नील की खेती जिस खे मतलब खेत में हो जाता था, जिस भूमि में हो जाता वहाँ का पैदावार क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो उसमें क्या होता है कि यानी कि खेती अदर जो फसल करना होता है, जैसे धान हो गया, गेहूँ हो गया, मक्का हो गया, तो वो सब कम होती है। इसलिए उसके विरोध में मतलब गांधी जी ने क्या किया था कि चंपारण सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया था। उसके बाद मेरा एक ही पॉइंट बच गया है कि उड़ीसा में 1914 ईस्वी में क्या हुआ था, खोर विद्रोह हुआ था। यह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया और डायरेक्टली पूछे जाते हैं कि खोर विद्रोह कब हुआ था। तो कब हुआ था, 1914 ईस्वी में। इतना यदि आप शॉर्टली थ्योरी आप पढ़ के जाइएगा, एग्जाम जितना नज़दीक आएगा आपका पूरा मतलब आपके फेयर कॉपी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इससे आपका दो नंबर और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन श्योरली कवर हो जाएंगे और एक भी क्वेश्चन आपसे छूटेंगे नहीं। तो चलिए हम कुछ ऑब्जेक्टिव भी देख लेते हैं जितना आज कवर हो जाए, और क्या कि दस मिनट ही करना होता है तो कुछ समय अभी बचा है तो उसको देख लेते हैं जितना ऑब्जेक्टिव आ जाए इसके अंतर्गत। देखते हैं क्या है पहला क्वेश्चन मेरा। पहला क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ था। यही हम शॉर्ट थ्योरी में भी बताए थे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था और किस यात्रा से शुरू हुआ था। तो कब हुआ था, 1930 ईस्वी में शुरू हुआ था और किस यात्रा से, दांडी यात्रा से, जो कि 2019 में पूछा भी गया है और जिस ईस्वी में जो पूछा गया उसका मेंशन भी किया हुआ है, ताकि आपको मतलब क्लियरिफिकेशन मिले कि कैसे क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं बोर्ड एग्जाम में और कैसे रिपीटेशन क्वेश्चन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेरा सेकंड क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। तो अभी ही देखे थे थ्योरी में कि 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। वह किसके विरोध में, रॉलट एक्ट के विरोध में हुआ था। तो वो भी क्या है कि 2019 में पूछा गया है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन मेरा है कि अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी। ये भी हम देखे थे, अभी जस्ट देखे थे कि अखिल भारतीय संगठन का स्थापना कब हुई थी। तो यह कब हुआ था, अठारह सौ पचासी ईस्वी। तो मेरा करेक्ट ऑप्शन कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट हो जाएगा, जो कि यह 2016 में नहीं, ये नहीं नीचे वाला पूछा गया है 16 में। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, मेरा चौथा क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि रंपा विद्रोह कब हुआ था। मेरा लास्ट लाइन थ्योरी का यही था कि रंपा नहीं खोर विद्रोह देखे थे, ये रंपा विद्रोह है। तो रंपा विद्रोह कब हुआ था, रंपा विद्रोह 1916 ईस्वी में हुआ था, जो कि 2016 में पूछा भी गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो क्वेश्चन देख लेते हैं कि हिंदू महासभा का गठन किसने किया था। पहला ऑप्शन है गांधी जी, दूसरा है मदन मोहन मालवीय, तीसरा ऑप्शन है नेहरू जी, चौथा मेरा है इनमें से कोई नहीं। इसका जो मेरा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह कौन हो जाएगा, मदन मोहन मालवीय। इसी ने क्या किया था, हिंदू महासभा का संगठन किया था। इसके बाद छठा क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसका जितना भी छूटा हुआ क्वेश्चन है उसको कवर करेंगे, क्योंकि यह टॉपिक बहुत ही अच्छा है आपके मतलब हिस्ट्री के लिए। हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा यदि किसी टॉपिक से पूछा जाएगा, चाहे वो सब्जेक्टिव हो चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, तो इसी चैप्टर से आपसे पूछे जाएंगे। तो देखते हैं मेरा छठा क्वेश्चन क्या है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ। तो मेरा पहला ऑप्शन है कि उन्नीस अठारह ईस्वी और दूसरा ऑप्शन क्या है उन्नीस सौ सोलह ईस्वी। तो मेरा करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा यही हो जाएगा। कौन? उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में ही क्या हुआ था, लखनऊ समझौता हुआ था। तो रहने देते हैं, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट हम लोग इसका कंटिन्यू करेंगे आगे वाले वीडियो में। Thank you, thank you for watching.